हिंसा, जो अराजकता यहाँ संभल में देखी गई है, वाकई में चिंताजनक है, क्योंकि ये कोई पहली दफा नहीं है जब ऐसे धर्म के नाम पर या मस्जिद मंदिर के नाम पर ऐसी हिंसा देखी गई हो। लेकिन लगातार जिस तरीके से यहाँ पर लोगों का हुजूम उमड़ना और इतनी तादाद में इनके पास पत्थर होना, ये बड़ा सवाल है। गोलियाँ यहाँ पर चलाई गई है, लोगों ने अपनी जानें गंवाई हैं, उनके परिवारों का हाल बेहाल है इस वक्त, उनके घर जो है वो उजड़ चुके हैं, उनके उन्होंने अपने परिवार का एक महत्वपूर्ण सदस्य जो है वो इसमें खो दिया है। इसी के साथ कई सवाल अभी बरकरार हैं, इस हिंसा के पीछे आखिरकार जिम्मेदार कौन है। सबसे बड़ी चुनौती इस वक्त चंदन यही देखी जा रही है कि उस जिम्मेदार व्यक्ति तक कैसे पहुंचा जाए। वो एक अकेला व्यक्ति है या उसका संगठन है जो पूरी तरह से इस भीड़ को जुटाने में कामयाब रहा। वहां तक पहुंचने की जो पूरी कवायद है वो किस तरीके से देखी जा रही है ये बताइएगा। और इसी के साथ साथ अगर बात कर ली जाए तो जो सुनवाई अब आगे मामले में होगी उसको लेकर भी अपडेट दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर उम्मीद तो यही की जा रही है यहाँ पर कि मस्जिद का सर्वे रुकवाया जाए, आगे जो भी रिपोर्ट होगी उसके बाद क्या एक बार फिर से सर्वे के लिए टीमें पहुंचेंगी या फिर इसको कोई और दिशा, जो हालात बने हैं इन हालातों को देखते हुए इस पूरे मामले को कोई और दिशा कोर्ट देता है।
बिल्कुल, इस पूरे मामले को लेकर 29 जुलाई को सिविल कोर्ट में जो है वो सुनवाई होनी है और ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में याचिका जो है वो दायर कर दी गई है। अब ये देखना अहम होगा कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा जाता है। वहीं 19 तारीख की डेट जो है वो सिविल कोर्ट में लगी हुई है। इन सब के बीच लगातार जो पुलिस की जांच है वो आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। बड़ा सवाल यह भी है कि इतनी बड़ी संख्या में लोग अगर इकट्ठा हो रहे थे तो क्या लोकल इंटेलिजेंस यूनिट को इस बात की जानकारी नहीं थी? क्या जो पुलिस का खुफिया तंत्र होता है, स्थानीय पुलिस का, वो इस बात को पहले से अगर नहीं ट्रेस कर पाया तो उसमें उसकी भी फेलियर जो है वो साफ तौर पर नजर आती है। पुलिस प्रशासन की तरफ से जो तमाम हथियार जो हैं वो दिखाए गए, उन हथियारों में साफ तौर पर नजर आता है कि बड़ी संख्या में जो उपद्रवी तत्व हैं वो सुनियोजित हिंसा की प्लानिंग के तहत जो है वो इकट्ठा हुए थे और उसमें चाहे वो चाकू हो जो कि दोधारी चाकू थे, इसके अलावा बड़े-बड़े पत्थर हो या फिर देसी तमंचे हो, उनका जो इस्तेमाल है वो किया गया।
ठीक है ठीक है चंदन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। नजर आप पूरे हालात पर बनाए रखिएगा, अपडेट आपसे हम लेते रहेंगे। तो यूपी के संभल में हिंसा का आज तीसरा दिन। संभल हिंसा का सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है, जिसमें दंगाई सीसीटीवी कैमरे तोड़ते नजर आ रहे हैं। वीडियो में तमंचे से फायरिंग करते भी नजर आ रहे हैं। वीडियो देखा जा सकता है कि कैसे आरोपी सीसीटीवी को तोड़ रहे हैं ताकि उनका चेहरा कैमरे में ना आ सके। हिंसा के बाद संभल में धीरे धीरे जनजीवन सामान्य होता नजर आ रहा है। हालांकि लोग अभी भी डर और दहशत के माहौल में हैं। प्रशासन और पुलिस के प्रयासों से शांति बहाल की जा रही है, लेकिन लोगों के दिलों में जो भय और चिंता घर कर चुकी है उसे दूर करने में अभी थोड़ा वक्त जरूर देखा जाएगा और लगेगा ये वक्त। ये तस्वीरें आप देखिए।
Uttar Pradesh के संभल से लगातार India News की टीम तमाम तस्वीरें आप तक पहुंचा रही है। आज हम तीसरे दिन जब यहां पर मौजूद हैं तो जो तस्वीरें मैं इस वक्त आपको दिखाऊंगा किस तरीके से जो बिजली की लाइन रविवार को ही दुर्घटना में जली थी, उसको अब दोबारा से रिस्टोर किया जा रहा है और यहाँ पर जो पुलिस प्रशासन की टीम है उसकी तैनाती आपको जो है वो नजर आएगी। और हम जो तमाम यहाँ पर काम है, बिजली के खंभों पर जो नई लाइनें डाली जा रही हैं उसको दोबारा से यहाँ पर लगाया जा रहा है और जो तमाम यहाँ पर कर्मी हैं उनसे भी हम बात करेंगे। ये लाइन कितनी, क्या बोलते हैं इसको, कौन सी लाइन है ये,
एबीसी बोलती है इसको। जी।
कैसे जली थी उस दिन?
ये गाड़ी जली थी, गाड़ी की वजह से एबीसी जली थी। जी।
मतलब धुआं उतने ऊपर उठा,
जी, आग के लुक्के इतने ऊपर उठे कि लमसम हमारी को 40 से 50 फीट 40 फीट करीब ऊपर लाइन थी, जिसकी वजह से एबीसी जल गई थी बीच में से। और ले लमसम एक घंटा लगेगा
कितना टाइम लगेगा इसको पूरा कनेक्शन बिजली के कनेक्शन कट है?
जी, लमसम 40 से 50 घरों की लाइट बंद है।
कितने लोगों की टीम है इस वक्त आपके यहाँ पर?
मेरे पास लमसम दस लोगों की टीम है सारी, हाँ, जिसे मैं लीड कर रहा हूँ सारी।
तो आप देख सकते हैं जो मौके पर रेस्टोरेशन टीम है जो बिजली विभाग की तरफ से आए हैं वो बिजली की नई लाइन को डालने का काम कर रहे हैं। Uttar Pradesh पुलिस के जवानों की मुस्तैदी तैनाती यहाँ पर आपको नजर आती है और इलाके में जो है वो शांति व्यवस्था इस वक्त कायम है। जो आसपास के तमाम घर हैं उन पर आपको ताले लगे हुए नजर आएंगे, क्योंकि जो तमाम लोग हैं वो अपने घरों पर ताला लगाकर अपने आस पड़ोस के रिश्तेदार और जान पहचान वालों के यहाँ जा चुके हैं, क्योंकि स्थिति जो है वो रविवार को यहाँ पर तनावपूर्ण हो गई थी। फिलहाल सब कुछ पुलिस के नियंत्रण में यहाँ पर नजर आ रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट अनीस के साथ मैं चंदन भारद्वाज, India News के लिए Uttar Pradesh संभल से। India News की टीम लगातार Uttar Pradesh के संभल में मौजूद है। रविवार को यहाँ हुई हिंसा के बाद अब स्थिति जो है वो शांति बहाली की तरफ नजर आ रही है। बड़ी संख्या में लगातार पुलिस फोर्स की तैनाती तमाम सेंसिटिव इलाकों में जो है आपको नजर आएगी। मैं इस वक्त मौजूद हूं ठीक उसी स्थान पर जहां रविवार को हिंसा हुई और मेरे ठीक सामने आपको संभल का वो शाही जामा मस्जिद नजर आ रहा है, जिसको लेकर हिंदू पक्ष का दावा है कि ये हरिहर मंदिर है। और रविवार को कोर्ट कमीशन की जो टीम है वो एएसआई के अधिकारियों के साथ जब सर्वे करने के लिए अंदर पहुंची थी, उसके बाद 11 बजे के आसपास इसी सड़क पर हिंसा की जो है वो शुरुआत हुई थी और बड़ी संख्या में जो उपद्रवी तत्व हैं उन्होंने पुलिस पर पत्थरबाजी की। जवाब में पुलिस की तरफ से आंसू गैस के गोलों का इस्तेमाल किया गया, हवा में फायर भी की गई। लेकिन इन सब के बीच अब मैं जो आपको तस्वीरें दिखाने जा रहा हूं कि आखिर किस तरीके से इस पूरी हिंसा के बाद ये जो पूरा इलाका है, यहाँ पर आपको एक सन्नाटा जो है वो नजर आता है और जितनी भी दुकानें हैं वो आपको बंद नजर आएगी। और साथ ही साथ हम जब यहाँ लगातार बीते तीन दिन से हैं तो इस मस्जिद और इसके आसपास के इलाकों में जितने भी घर हैं, इन घरों में जो लोग हैं वो नजर नहीं आ रहे हैं। कई लोग जो हैं वो अपने घरों में ताला लगाकर अपने जो रिश्तेदार हैं आसपास के जिलों में उनके तरफ रुख कर चुके हैं, क्योंकि इस पूरे मामले में जो 2500 से ज्यादा एफआईआर पुलिस की तरफ से रजिस्टर की गई है उसमें जो अधिकांश लोग हैं वो इसी मोहल्ले में रहते हैं जो कि मस्जिद के ठीक सामने है। मैं आपको कुछ घर भी दिखाऊंगा जिनमें जो है ताला लगा हुआ है, कुछ लोग हालांकि अभी भी अंदर हैं अपने घरों में, लेकिन जो स्थिति है देखिए, एक तरफ पुलिस की गाड़ियां लगातार आपको पेट्रोल करती हुई नजर आएगी, दूसरी तरफ जो सुरक्षाकर्मी हैं वो यहाँ पर मुस्तैदी से आपको तैनात नजर आते हैं। इस पूरे मामले में पुलिस की तरफ से जो जानकारी दी गई है उसके मुताबिक चार लोगों की जो है वो मौत हुई है और जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है उसमें जो गोली लगी है वो गोली देसी तमंचे से फायर की गई है और इस पूरे मामले को लेकर एक मजिस्ट्रियल जांच जो है वो बिठा दी गई है। अभी भी ये देखिए यहाँ पर जो गाड़ियों को आग के हवाले किया गया उसके निशान जो हैं आपको नजर आएंगे और मस्जिद की दीवार पर कुछ पत्थर भी जो है वो आपको नजर आएंगे और पुलिसकर्मियों की तैनाती जो है वो आप साफ तौर पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो तमाम पुलिस के आला अधिकारी हैं वो लगातार पेट्रोलिंग करते हुए तो आपको नजर आएंगे ही, लेकिन पुलिस के जो जवान हैं वो यहाँ पर तैनात हैं। स्थिति इस वक्त जो है वो आपको नियंत्रित यहाँ पर नजर आएगी, लेकिन जितने भी घर हैं, जितनी भी दुकानें हैं, उन सभी पर जो है वो ताला लगा हुआ आपको नजर आएगा। लोग भी जो हैं वो घरों में नजर नहीं आ रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे ज्यादा जो एफआईआर दर्ज की गई वो इसी मोहल्ले में लोगों के जो घर हैं, जो इसी मोहल्ले में लोग रहते हैं, उनके ऊपर की गई है और इसीलिए लोग जो हैं वो यहाँ से अब अपने रिश्तेदारों, अपने परिचितों के घरों की तरफ जो है वो निकल चुके हैं। फिलहाल मौके पर स्थिति पूरी तरीके से पुलिस के नियंत्रण में नजर आ रही है। Uttar Pradesh के संभल में रविवार को हुई हिंसा के बाद से अब आज तीसरे दिन स्थिति सामान्य होने की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। India News की टीम इस वक्त संभल के शाही जामा मस्जिद के ठीक मुख्य द्वार पर मौजूद है और मैं आपको दिखाऊंगा ये वो सीढ़ियां हैं जो कि संभल के शाही जामा मस्जिद के अंदर की तरफ जाती है और बड़ी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती आपको यहाँ पर नजर आएगी। यहाँ भी आपको Uttar Pradesh पुलिस के जवान जो हैं वो तैनात नजर आते हैं और लगातार जो है वो पुलिस की तरफ से पैनी निगरानी जो है वो रखी जा रही है और ड्रोन्स के जरिए भी इस पूरे इलाके में लगातार पुलिस की टीम जो है वो निगरानी कर रही है। आला अधिकारी लगातार मौके पर पहुंचकर जितने भी पुलिस के जवान डिप्लॉयड हैं उनसे बातचीत कर रहे हैं। दरअसल संभल की इस शाही जामा मस्जिद को जब मैं आपको दिखा रहा हूं तो एक स्थिति और आप समझिए कि शाही जामा मस्जिद के पीछे का जितना हिस्सा है उस पूरे हिस्से में जो आबादी है वो मुस्लिमों की है और इस शाही जामा मस्जिद के ठीक सामने जो आप ये पुलिस की बैरिकेटिंग देख रहे हैं उसके उस पार जितनी भी आबादी है वो हिंदू समुदाय के लोगों की आबादी है। और इस शाही जामा मस्जिद को लेकर जो विवाद है वो काफी लंबे समय से रहा है और मुस्लिम पक्ष लगातार इसे बाबर के समय की मस्जिद जहां बताता हुआ नजर आया तो वहीं।